नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV Uttar Pradesh की स्पेशल स्टोरी। उत्तर प्रदेश के Kanpur से धर्म परिवर्तन का एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक दो नहीं बल्कि पूरे जत्थे को हिंदू से ईसाई धर्म में परिवर्तित करने की कोशिश की जा रही थी। इसके लिए सभी को बसों में बैठाकर Unnao के चर्च ले जाया जा रहा था। वहीं सभी लोगों का धर्मांतरण करवाना था। धर्म के सौदागरों ने इसके बदले लोगों को पचास हजार रुपए प्रति माह देने का वादा भी किया था, लेकिन पुलिस को इसकी सूचना मिल गई, जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची। उन्होंने बसों को रुकवाया। मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया। जानकारी के मुताबिक मामला नवाबगंज थाना क्षेत्र का है। पुलिस को सूचना मिली कि गंगा बैराज क्षेत्र से दो बसें Unnao के लिए जा रही है। इसमें कई लोग सवार हैं, सभी हिंदू लोग हैं। उन्हें पैसे के बदले ईसाई बनाने के लिए Unnao के चर्च ले जाया जा रहा था। पुलिस तुरंत एक्शन में आई और दोनों बसों को रास्ते में ही रोक लिया। तब पता चला कि दो आरोपी इन सभी लोगों को चर्च ले जा रहे थे ताकि वहां उन्हें हिंदू से ईसाई बनाया जा सके। बस में सवार लोगों ने बताया कि इन्हीं दो लोगों ने उन्हें लालच दिया था कि अगर वो ईसाई धर्म अपनाते हैं तो प्रति माह उन्हें पचास हजार रुपए मिलेंगे। जिसके बाद पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। तभी इसकी जानकारी मिलने के बाद BAJRANG DAL के कुछ लोग भी वहां पहुंच गए, जिसके बाद काफी देर तक हंगामा हुआ और नारेबाजी भी की गई। इसके साथ ही आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग भी की गई। इसके बाद पुलिस ने एक्शन लेते हुए दोनों आरोपियों को लेकर थाने चली गई। पूछताछ के बाद पता चला कि सभी लोग गरीब परिवार से हैं और दोनों आरोपियों ने मिलकर उन्हें लालच दिया था। लालच देते हुए उन्होंने कहा था कि यदि वे लोग हिंदू से क्रिश्चियन बन जाते हैं तो उन्हें हर महीने पचास हजार रुपए मिलेंगे। इसके साथ ही कुछ अन्य सुविधाएं भी दी जाएंगी। इसके बाद वे लोग उनकी बातों में आ गए और उनके साथ चलने को तैयार हो गए। इस पूरे मामले को लेकर एसपी ने भी प्रतिक्रिया दी। एसपी महेश कुमार ने बताया कि पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। जांच में जो कुछ सामने आएगा उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि यूपी का ये कोई पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी कई ऐसे गिरोह सामने आ चुके हैं जो गरीब हिंदुओं का धर्म परिवर्तन कराने का रैकेट चलाते थे। मामला बीते साल मई महीने का है, जहां यूपी के कौशाम्बी में धर्म परिवर्तन का घिनौना खेल चल रहा था। लालच देकर धर्म परिवर्तन कराने का खेल नया नहीं, बल्कि ऐसे कई मामले देश भर में पहले भी सामने आ चुके हैं। मामला यूपी के कौशाम्बी जिले से सामने आया था, जहां गांव के सीधे साधे गरीब लोगों को ईसाई धर्म अपनाने के लिए बड़ा लालच दिया जा रहा था। पूरा मामला संदीपन घाट क्षेत्र का था, जहां गरीबों को ईसाई धर्म अपनाने का लालच देने की कोशिश की जा रही थी। इसमें चार लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था। पुलिस ने जानकारी देते हुए बताया था कि ये लोग गरीब परिवारों को बीमारी ठीक करने और अन्य लालच देकर ईसाई धर्म अपनाने के लिए प्रेरित करते थे। एडिशनल एसपी समर बहादुर सिंह ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताया था कि संदीपन घाट थाना क्षेत्र के सैता गांव में बीमारी ठीक करने और कई दूसरे लालच देकर गरीब ग्रामीणों को धर्म परिवर्तन कराने की कोशिश की जा रही थी, जिसके बाद पुलिस ने मौके पर छापा मारा और इस मामले में महाराज सरोज, उमाकांत मौर्य, महेश कुमार और वेद प्रकाश को गिरफ्तार कर लिया। अधिकारी ने आगे बताया कि वे लोग गांव के भोले भाले लोगों को बीमारी ठीक करने और जीवन स्तर बेहतर बनाने का प्रलोभन देकर धर्म परिवर्तन कराने के लिए सभाएं आयोजित करते थे। लेकिन इस मामले का खुलासा होने के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए पकड़े गए लोगों के खिलाफ अवैध धर्मांतरण अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया था। इतना ही नहीं, यूपी के बाराबंकी से भी एक ऐसा ही मामला निकलकर सामने आया था, जहां पुलिस को सूचना मिली थी कि दो प्रचारक गांव में ग्रामीणों को बहला फुसलाकर हिंदू से ईसाई धर्म में परिवर्तित करवा रहे थे। इस सूचना पर पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे। पुलिस की पूछताछ में ग्रामीणों ने बताया कि उन लोगों को ईसाई धर्म की प्रार्थना सभा ले जाया गया था, जहां उन्हें किसी भी मूर्ति की पूजा करने से मना किया गया था, जिसके बाद उन लोगों ने हिंदू धर्म के भगवानों की पूजा छोड़ ईसाई धर्म को अपना लिया। इसके बाद मामले की जांच पड़ताल की गई और दो प्रचारकों को धर्म परिवर्तन कराने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया। इसके साथ ही पुलिस ने एक टीम का भी गठन किया था ताकि इनके पूरे रैकेट का पता लगाया जा सके। बता दें कि धर्म परिवर्तन का यह काला खेल बाराबंकी के जहांगीराबाद थाना क्षेत्र के अंतर्गत मडवा मजरे अगजना गांव में चल रहा था, जहां दो लोग ग्रामीणों को बहला फुसलाकर उनका धर्म परिवर्तन करवा रहे थे। दोनों आरोपी महिलाओं समेत कई ग्रामीणों को ईसाई धर्म की प्रार्थना सभा इलाज के बहाने ले जाते थे और उनका ब्रेन वॉश करते थे। लेकिन जब इसकी सूचना पुलिस को मिली तो बाराबंकी और जहांगीराबाद थाने के थाना प्रभारी भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंची और ग्रामीणों से पूछताछ की। पूछताछ में गांव की महिलाओं ने बताया था कि हमें बहला फुसलाकर प्रार्थना सभा ले जाया गया था, जहां कहा गया था कि हम किसी भी मूर्ति की पूजा ना करें, इसलिए हम लोग अब किसी भी मूर्ति के पास नहीं जाते। ग्रामीणों की यह बात सुनकर सभी पुलिस कर्मियों के होश उड़ गए। सीओ सिटी डॉक्टर बीनू सिंह ने बताया कि पुलिस ने धर्म परिवर्तन के इस काले खेल की जब गहनता से जांच पड़ताल शुरू की तो कासगंज जिले के योगेश और बाराबंकी के सुजीत का नाम सामने आया। इसके बाद पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए इन दोनों प्रचारकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस ने इन दोनों आरोपियों योगेश और सुजीत के पास ईसाई धर्म की कई किताबें और तमाम अन्य साहित्य भी बरामद किए थे। इसके साथ ही पुलिस ने इनके कॉल डिटेल्स की भी जांच की थी ताकि पता चल सके कि इनका जाल कहां तक फैला है और इनका संबंध पूर्व के किसी धर्म परिवर्तन मामले से तो नहीं।
आंकड़ों की बात करें तो उत्तर प्रदेश में पिछले दो वर्षों में धर्म परिवर्तन निषेध अधिनियम 2020 के तहत दर्ज 427 मामलों में कुल 833 व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है। यह अधिनियम 27 नवंबर 2020 को उत्तर प्रदेश में लागू हुआ था। एक सरकारी प्रवक्ता के अनुसार 1 जनवरी 2021 से 30 अप्रैल 2023 के बीच राज्य में धर्मांतरण से संबंधित कम से कम 427 मामले दर्ज किए गए थे, जिनमें 833 गिरफ्तारियां भी की गई। अब तक नाबालिगों के धर्मांतरण के पैंसठ मामले दर्ज किए गए हैं, जिसमें मेरठ जोन में 12, गोरखपुर में 10, बरेली में 9, आगरा में 5, लखनऊ और प्रयागराज में 4-4 और वाराणसी में 2 मामले दर्ज किए गए हैं। इनमें से एक सौ पचासी मामलों में पीड़ितों ने अदालत के सामने स्वीकार किया है कि उनका धर्म परिवर्तन जबरन करवाया गया था। रिकॉर्ड के अनुसार बरेली पुलिस क्षेत्र में सबसे अधिक छियासी मामले दर्ज किए गए हैं। उसके बाद गोरखपुर में उनसठ, लखनऊ में तिरपन, मेरठ में सैंतालीस, प्रयागराज में छियालीस और वाराणसी में उनचालीस मामले दर्ज किए गए थे। पुलिस रिकॉर्ड्स में सबसे अधिक 20 मामले लखनऊ में दर्ज किए गए थे। इसके बाद Kanpur में 19, प्रयागराज में 13 और नोएडा में 10 मामले दर्ज किए गए थे। गिरफ्तारी के मामले में प्रयागराज जोन एक सौ तिरसठ गिरफ्तारियों के साथ सबसे ऊपर है। इसके बाद बरेली एक सौ सैंतीस, लखनऊ एक सौ चौबीस, वाराणसी एक सौ एक, गोरखपुर इक्यासी, मेरठ पैंसठ, आगरा सैंतीस और Kanpur से 21 गिरफ्तारियां की गई थी। बता दें कि इन सारे मामले को लेकर पुलिस अब सख्त रवैया अपना रही है, जिसकी वजह से मामलों की जांच में तेजी देखी जा सकती है। फिलहाल लखनऊ जोन में केवल 13 और गोरखपुर जोन में 12 मामले विचाराधीन हैं। बाकी 9 मामले प्रयागराज में, 3 मेरठ में और 2 मामले वाराणसी में विचाराधीन हैं। यूपी में क्या है धर्म परिवर्तन को लेकर कानून? प्रदेश की योगी सरकार ने प्रदेश में 27 नवंबर 2020 से गैर तरीके से धार्मिक रूपांतरण निषेध कानून लागू किया है। यूपी में धर्मांतरण कानून के तहत दोषी पाए जाने वाले व्यक्ति को अपराध की गंभीरता के आधार पर 10 साल तक की जेल, साथ ही 15,000 से 50,000 तक जुर्माने का प्रावधान किया गया है। इतना ही नहीं, अंतर धार्मिक विवाह कराने वाले जोड़ों को शादी करने से 2 महीने पहले जिला मजिस्ट्रेट को सूचित करते हुए परमिशन लेनी होगी। इस कानून के तहत एस सी एस टी समुदाय के नाबालिगों और महिलाओं के धर्मांतरण पर 3 से 10 साल की सजा का प्रावधान है, जबकि जबरन सामूहिक धर्मांतरण के लिए जेल की सजा 3 से 10 साल और जुर्माना 50,000 रखा गया है। ओडिशा में सबसे पहले बना था कानून। देश में सबसे पहले धर्मांतरण पर ओडिशा राज्य में कानून बनाया गया था। इस राज्य में धर्मांतरण विरोधी कानून साल 1967 में लागू किया गया था। इस कानून के तहत जबरन या लालच के जरिए धर्मांतरण कराने पर 1 साल तक की जेल और 5,000 रुपए तक का जुर्माना तय किया गया था। इसके साथ ही इस कानून के तहत एस सी एस टी समुदाय के नाबालिगों और महिलाओं के धर्मांतरण पर 2 साल की सजा और 10,000 रुपए का जुर्माना लगाए जाने का प्रावधान था। जानकारी के लिए बता दें कि भारत के संविधान में धर्मांतरण को लेकर कोई स्पष्ट अनुच्छेद नहीं है। अनुच्छेद 25 से लेकर 28 के बीच धार्मिक स्वतंत्रता का जिक्र किया गया है। इसमें बताया गया है कि अपनी स्वेच्छा से भारत के हर व्यक्ति को किसी भी धर्म को मानने, पालन करने और प्रचार प्रसार करने की आज़ादी है। इसको लेकर कई बार राष्ट्रीय स्तर पर कानून बनाने की अपील भी की गई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अब तक इसको लेकर कोई फैसला नहीं सुनाया है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।